यहाँ पे payroll management system हम लोग देख रहेते हैं यहाँ फिर हम घ्राइबल कि रिट की रिट किया था modules के लिए थिया पर सारे मेंने जो modules के लिए हम लोग ने बात किया था उसको सबको मैंने यहाँ पर एड कर लिया है अब इनको यहाँ पहँ को डाइनेमिकली यहां पर साइड बार में इसको दिखाना है और यह जो होगा वह परमिशन के बेस्ट होगा अगर सब्सक्राइब अगर आपका, यहोगा उसके बाद अगर सब्सक्राइब, अकछ्वार्ट इंले मोदुल का यहां पर मैं इसे कर लेता हैं उसके यहां पर हूँ अपने अपने कोड में और यहां पर टॉप अगर आप देखेगा तो टॉप एडर लगबग अल्मुस्ट सारे स्कीन में हम लोग यूज करने वाले हैं क्योंकि अगर आप यूजर में जाएंगे जब हम लोग ने एक मोड्यूल क्या था यूजर के लिए तो यहां पर मैं मोड्यूल में जाता हूँ यहां पर अगर मैं यूजर में जाओंगा तो यहां पर देखे हम लोग कुछ इसी तरह से यूज करेंगे सबसे परले हम लोग पाथ ही करेंगे कि कौन से पाथ हम लोग इसको दिखाना चाहते है और टॉप यहां पर रहेगा उसके बाद साइड बार रहेगा हैडर रहेगा जहां पर यह वाला पार्ट आपका जाता है और उसके बाद यहां पर साइड बार आता है और अभी हम लोग को जो काम है यह जो डेटा है इसको हम लोग को दिखाना है वो साइड बार में दिखा रहा है कि तो यह जो mena law को वहां पे दिखाना है। तो मैं क्या करना यहां पर यह सुक्य टॉप इडर तो ओलेडी यह आप इंकूड़ रहे का तो उसको इंक्लूड करने का जी यह थो मैं अभी क्या खरता हूं लेकिन आप header में अगर आप कुछ दिखाना चाहते हैं तो दिखा सकते हैं और यहां पर जब आप इसको क्लिक करेंगे तो इसके अंदर जो सब मेनू है वह यहां पर आ जाएगा हो गया अब मुझे यहां पर कोड लिखना है जो कि गेट करेगा वह डिटाबेस से तो यहां पर असको मैं क्या करता हूं कि कट करता हूं यहां से और इसको मैं यहां पर क्लोज कर दूंगा ठीक है और चुकि यह है ऐसे लेकिन यह से काम नहीं करेगा तो इसको मैं अभी तो मैं इसको रहने देता हूं यहीं पर मैं क्लोज करता हूं टाकि हम लोगों कोड लिखना है तो कोड लिखने में कोई प्रोब्लम ना हो यहां पर सिंपल सा एक क्यूरी लिखता है क्यूरी यह होगा कि यहां पर मैं क्यूरी लिखता हूं और यह क्यूरी यह होगा चुकि अभी हम लोग रोल पर फोकस नहीं कर रहा है अभी जस्ट हम लोग डेटा को लेकर आ रहा है बाद में हम लोग रोल के उपर इसके बाद हम कि आप ते नीम कि आप देख सकते हैं कि मौडुल है तो यहाँ से मैं इसको करके फ़िछ करके ऑब को हिसестоी है Прู่ को कर ने चाहते हैं थीज अब यहां पी एक हम लोग फिर्स चलाते हैं क्योंकि यह यह डेटा है, और टाइम ब्रॉट मृक्रार नहीं यह तो है 25 रीखौर्डर रहा है तो इसके लिए हम लोग चलाता है कि सारे record को बराबर हम लोग पॉपुलेट कर पाएं तो यहां पर मैं लिखता हूँ dollar row each row के लिए mysql fetch array array में मैं इसको get कर लोंगा और यहां पर मैं use कर लेता हूँ run ठीक है और simply मैं क्या करता हूँ एको मैं crypto बips कर देता हूँ यही पर और इस पार्ट को मैं यहां से cut करता भूँ इसको विम्हाइन हटा देता हूं ठीक है और इस पार्ट को कट करके मैं यहां पर डाल देता हूं ठीक है और चुकि डारेक्ट लिए मैं इसे नहीं डाल सकते हैं अगर प्यश्वी का आप कोड लिख रहा है है अगर अगर मैं इसको रन करता हूं तो अब आप देखे यह कैसे आ रहा है ठीक है यह जितना है सब का रिपहर काई यहां पी इसने दे दिया यहां के जितना है सब के लिए इतने यहां परune रों इसने क्रेट कर दिया है अगर मैं नीचे जाओंगा तो यहां पर पुरी 14 रो आ जाएंगे लेकिन अब हम लोग का यहां पर लूप तो काम कर रहा है लेकिन यह डेटा जो है न वह डेटा को हम लोग लेना होगा तो देखें यहां पर जो मेनु है मेनु ग्रूप वो होगा यह वाला पार्ट ठीक है जैसे यह अगर डैस्पूड है तो यहां पर मैं इसको रखता हूं यह पी और डॉलर रो ओके एंड यहां पर हो जाएगा मेनु ओके और जो यह होम है अभी होम नहीं रहेगा यहां पर हो जाएगा मोडियूल ने मतलब की यह वाला पार्ट मोडियूल लेबल ठीक है तो यह लेबल है ना तो यह लेबल आ जाएगा तो मैं जस्ट इसको यहां से कॉपी करके मैं डाल देता हूं यहां पर तो यह आ गया लेबल अभी क्या होगा कि हर जगा डैस्पूड डैस्पूड नहीं यहां पर यहां पर यहां पर देखेगा ठीक है तो यहां पर अगया है तो यहां पर आ रहा है जितने हैं उसमें सारे details आगे हैं लेकिन यहां पर एक प्रॉब्लम है प्रॉब्लम में है कि तालेंट एडमी वर्क हार यहां पर दो बार आ रहा है लेकिन हम लोग raised जाएगी जब talent admin work यहां पर module group है तो इसी talent admin group के अंदर यहां पर monitor है और यहां पर फिर talent डिरेक्ट है तो यह दोनों इसी के अंदर आ जाए तभी तो actually यह काम करेगा राइट नहीं तो यह क्या होगा कि एक एक बार सबको talent admin work जैसे यहां पर दिखें सिस्टम सिस्टम दो बार इसने group बना दिया है तेलेंट admin फिर आ गया फिर सिस्टम आ गया फिर work management work management ठीक है तो यह actual नहीं है तो इसको हम लोग को करने के लिए क्या करना होगा थोड़ा से changes करना होगा यहां पर talent admin work है तो talent admin work के अंदर जितने सारे यह लेबल्स हैं modules हैं वो सारे इसके अंदर आने चाहिए ठीक है तो अब मैं क्या करता हूं कि यहां पर यहीं पर मैं एक मैं एक काम करता हूं वह यह कि मैं जस्ट यहां पर एक simply array मैं बना लेता हूँ और यहां पर लिखता हूँ मैं मोड्यूल और यहां पर मैं लिखा हूँ एख टो अडिय यह झायर रहा होगा यह इंपटी होगा इस फिलाहल कुछ नहीं रखेंगे और यहां पर लगाइन ऑफ कि यह जो डेटा आ यहां पर मैं एक एक करके check करूंगा और इसको डाल दोंगा इसके अंदर एक मैं नेया ऐरे क्रिट कर लूँंगा तो यहां पर जैसे पेस्ट जाकर लखना होगा तो और इसके अंदर जो यह वाला पार्ट है यह वाला ठीक है इसको मैं डाल लेता हूं तो यह क्या करेगा मोड्यूल के अंदर एक एरे क्रेट करेगा जो यह ग्रूप है उसके नियम से मतलब यह जो मेन्यू है उसके नियम से के ग्रूप create करेगा और इस ग्रूप के अंदर मैं एक आयरे बनाऊं गा जैसे आयरे ठीक है और इस मड्यूल के अंदर ही मैं इस आयरे को पास करूँगा और यह ऐरे कुछ इस तरह से होगा इसके अंदर मैं इस तरह से फास कट देता हूं या बल्कि कुछ करने के जरुवत नहीं है यहां पर मैं एक आरे डालूंगा यह भी एरे के सिंपल ही है तो इस तरह से आप डाल सकते हैं और यहां पर हो जाएगा आपका यह पूरा रो या फिर यह पूरा रो ही हो जाएगा यहां पर पूरा रो आ जाएगा ठीक है अब मैं यह मोडियूल्स आ गया ठीक है इस मोडियूल्स को मैं यहां पर मैं वैडम करता हूं तो एक्शुली यह चेक करने के लिए कैसा दिखेगा जो डेटा हम लोग ने क्रेट क मैंने किया और यहां पर जाएगा इस फ्रेंट कंब कि मड्ु थे मैं इस को daha ski अंडर क्या और यहां पर इस montrer है उड्यकु यहां पर तो टयलेंट एड्मिन वार्ट देखेट टयलेंट एड्मिन वर्क यंदर रहा है पहला तो जीरो एस्टिंग जीरो एस्टिंग आईडी आ गया टेलेंट एड्मिन वर्क मेनू आ गया ठीकि यह इस तरह से नहीं आएगा एक्शुली मैं क्या करता हूं यहां पे मैं इसको एक्जिट करा देता हूं तब एक के लिए आपको दिखाई देगा इसके अंदर मैं जीरो पास कर देता हूं और अगर आप अच्छे कर रहे हैं कि आपके तो नीचे का कुछ भी नहीं आया वैडम तो किया इस नहीं लेकिन नीचे का कुछ नहीं आया है तो यहां भी अगर आप देखेगा ना तो यह कहरे के अंदर यहां पर पांच आ रहे हैं जैसे टैलेंट मिन वर्क और इसके अंदर जीरो जो स्टिंग है वह है फिर फूटिन आइडी इसका यह है इसको हम लोग चेक करते हैं अभी यहां पर तो वैडम तो हो गया अब इस यहां पर सिम्पल ने है एक फो डिच का लूप चलाता हूं ऑर यहां पर आही जाएगा यह वहलगा पाट मोडूट का है और ग Eaर की यई कि अ वालूट की एंट वैलू हो जाएगा ओके और अगें यह लूप यहाँ पर ओपन हो जाएगा और क्लूज यहाँ नहीं होगा क्लूज नीचे ओलेडी हो ही रहा है ठीक है और इसमें अभी एक चेंजज और है वो चेंजज यह है कि अभी यह रहाएगा यहाँ पर पहले मैं क्या करूंगा इसको जाएग लिए की मैं यहाँ पर प्रिंट करा देता हूं क्योंकि की में हम लोग क्या डाल रहा है अब यहां पर चेक करते हैं इसको तो मैं स्कॉल करता हूं यहां पर अब अगर यहां पर देखिएगा तो यह तो यह आया Talent Admin Work को के Visual Management और work Management यह तु ठीक है यहाँ पर इसने आया है Talent Admin Work लेकिन इसमें क्या क्या है कि Talent Admin Work अगर आप देखेगा यहां पर तो जैसे यह है Talent Admin Work है ना यह Talent Admin Work और मैं यहां पर यह करता हूं फुर मेन्यूट तो टालेंट एड्मिन वर्क और जांस को एकजिट करता हूं तो यहां पर देखेए जो लास्ट वाला है मैंने सिफ्ट क्यों यही व्ला पार्ट यहां पर आ रहा है मैंने सिफ्ट मतलब कि यह पूरा ऊपर से इसने हटा दिया और लास्ट में जो है उसको इसने रखा है यह क्योंकि यहां पर हम लोग ने रो डाला है और इसके बाद एक इंप्टी अज़रा डाल देंगे तो हर बार क्या करेगा तो यह रहा टेलन इन विन वार्क मैंने सिप्ट लेकिन इसके अंदर क्या बोला है कि अरे जो है उसका लेबल इसने उसको नहीं मिल रहा है तो अब देखिए यहां पर की आ गया और इस वैलू को अगर हम लोग करते हैं इस तरह से यह करके आ रहा है ठीक है तो मतलब यह है ना कि इसके बाद एक और आपको यहां पर यहां पर यहां पर आजाएगा आपका यहां पर बलकि मैं फॉर डाटली चाला देता हूं और यहां पर आजाएगा वैर और डॉलर इकोल टू जिरू से स्टार्ट होगा और समय कोलन डॉलर आई यहां पर डाल दूँगा यह जो वैल्यू है उसको वैल्यू है इसको मैं यहां पर डाल दिया ठीक है और कमा डॉलर आई प्लस प्लस और इसको भी मैं यहां पर लोज कर देता हूं है यहां पर ओपन करना होगा तभी जो जोगा ना तो इस इसको क्लोज करते हो और वैलू आगया यहां पर तो प्लस और यहां पर है लेकिन यह जो लेवल है इसके बाद में यहां पर डाल दूंगा कि कौन से आई के लिए मतलब कौन से पाउंट के लिए है test की उसके नदर बोख सारा होगा फॉब के उसके अन्दर बहुत सारा होगा की एक चलेगा इसके लिए अब देखते हैं तो यहां पर talent admin work आया talent admin work अगया talent admin work ओके यह सबके लिए इसने क्या किया है कि talent admin work ने डाल दिया है फिर manage workplace visual management ओके और यहां पर अगया talent admin work की आ रहा है अब के एक्चुली क्या है न कि यहां पर यह फिर फिर चलेगा यहां पर अगर मैं रखता हूं इसको अगया है और यहीं पर यह फिर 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 फि निखिएगा तो talent admin work के अंदर यह सारे आ गया जैसे monitor talent directory monitor attendance talent directory फिर payroll salary benefits leave setting and management यह आ गया यहां पर लेकर undefined यहां पर बोल रहा है कि array की on line number 27 line number 27 यहां पर इसको बोल रहा है ठीक है तो मैं भी इसको मैं क्या करता हूं कि just मैं not equal to रखता हूं उसके बाद मैं देखूंगा तो देखें मैंने shift तक यह आ गया प्रोपर तो talent admin work मैंने shifts यह आ गया पार्ट पूरा और फिर अगर मैंने workplace के अंदर मैंने देखेंगे तो मैंने workplace के अंदर में भी केवल एक ही है तो इसलिए यहां पर आ रहा है अगर मैं इसको copy करता हूं और अगर मैं चेक करूंगा manage workplace और manage workplace के अंदर चेक करते हैं कि कितने है modules यहां पर तो यहां पर एक ही है तो यहां पर आ रहा है और फिर visual management है और यहां पर आपका system है और फिर यहां पर work management है layout है और फिर यहां पर settings आ है ठीक है तो यह अभी हम लोग का जो module है वो टेबल से directly हम लोग का यहां पर view होके आ रहा है अभी यह चीज और है कि यहां पर आप देखिएगा तो सब ठीक है लेकिन मैं चाहता हूं कि जो visual management वाल पार्ट है visibility वाल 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 यह टॉप पर आया तभी तो यह रहेगा ना पहली यह क्या हो रहा है कि पहली यह आ रहा है आपका यहां पर talent admin work जो की नहीं होना चाहिए इसको थ्वास हम लोग sorting करते हैं that's why हम लोग यहां पर यूज किये हुए है इसका तो मैं यहां पर one कर लेता हूं ठीक है और अगर मैं यहां पर चेक करूंगा order by order by sort ठीक है और अगर मैं इसको चेक करूंगा तो क्या आ रहा है कि यहां पर वो जो है वो नीचे चला गया औ और इसको मैं क्या करता हूं सबको मैं to कर देता हूं अगर जैसे to इसको मैं update करता हूं तो वेर आइडी नॉट नॉट इकॉल टू टैलेंट अड्मिन वर्क के लिए हम लोग नहीं डालना था है यहां पर attendance के लिए 2 है और विजुल मैंजमेंट के लिए हम लोग लड़ा तो महलब जब कि जहां पर आइडी जो हो वो थ्री ना हो तो उसके लिए हम लोग यहां पर चेंज करने वाले हैं तो जहां पर आइडी थ्री ना हो ठीक ना तो उसको हम लोग क्या करेंगे यहां पर टू कर देंगे और अग कर गया मैं इसको चिक करता हूं तो देखिए यहां पर प्रफेक्टली यहां पर जो विजूल मेंजमेंट है वो टॉप पर आ रहा है तो यह सेम चीज अगर मैं वहां पर लगा दूँगा अपका पे रोल वाले में जो हम लोग नहीं यहां पर कमांड लिखा है तो विजूल म है कि जब मैं इसको रिफिस कर रहा हूं तो सारे जो है वो अटमेटिकली यहां पर ओपन होके आ रहे हैं जो कि नहीं होना चाहिए तो मैं इसके लिए क्या करूंगा कि यहां पर जैसे की लाई है यह लाई है और यहां पर सबके लिए ओपन नहीं आना चाहिए और यह सब क यहां पर कि अब अबया सर्विस हेरार चारिप में और यहां पर आ जाएगा या सर्विस के बाद पूरा जो है वाला पार आ जाएग मोद्यू से एंड डिक्ष्ट यहां पर मने रख लेता हूं बाकि रूब कर देता हूं और बागी किच्छे का जरुवत हम लोग को नहीं है और इसका भी कुछ खास जरुवत नहीं इसको भी हाटा जेता हूं तो यहां पर आ गया मोड्यूल्स ठीक है और एरियल एक्सपेंड यहां पर फॉल्स आ रहा है और मैं अब चलिक करूंगा तो यहां improves कर रहा हूं तो यहां पर दिखियाएगा तो यह सब क्लू जोकी आ रहा है अब मैं जैना करउंगा तब यह जाकर क्ट करए बचनल होगा जैसे जैसे मैंने इसको किया और जब मैं इसको करूँगा तो तब जाके एक्ष्वेंड होगा और नीचे वाला अटोमेटिकली ग्लोज हो जाएगा ठीक है तो अभी यह पर्खक्ली हम लोग का जो डेटाबेस के साथ है वो इस तरह से काम कर रहा है और यह आभी रहा है है अब इस फिसे तरह से जो यह वाला पाट है है एकंस वाला आइकंस वाल थोल्य क्द करैं के यहां पियर क्दैन्गा ओंड करेंकि यहां पर लोग डालेंगे और आइकं के लिए हम लोग यहांपे कर सकते हैं तो जैस्ट मैं क्या करता हूं कि अब है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह वाला है यहां पर देखना होगा आपको क्या काम कर रहा है बिकॉज की भी आ उजिंग फ्री हेर तो यह चीज है आपको थोज से देखनी होगी अगर आपके पास कोई और लाइबरीर तो और और कोई लाइबरीर भी आप यूज कर सकते हैं यहाँ पे आपको उसका प्लोग़िन उगर इस्टॉल करना होगा यह फिर हुज कर सकत gallery तो यहां पे जो iqo काम कर रहा है तो यह वाला जो पार्थेन आइए भीक फूल ठीक न जैसे यह वाला है its को मैं क्या करूंगा सिय यह वाला पार्थेवर मैं कॉप भी करूंगा और इसको मैं डाल दूँगा यहां पर आइकन में ठीक है और इसी को हम लोग गेट कर लेंगे यहां पर तो कैसे गेट करेंगे जस्ट आपको क्या करना है यहां पर कि यहां पर आइकन के लिए आपको क्या करना होगा कि यहां पर थेप्ट ईककंज सäन तो अपर आते रहेगा और इसके साथ यहां पर इसको भी जीरो चुकि यह जीरो पोजिशन पर होगा और यहां पर मैं यूज़ कर लूँगा आइकन अब जब मैं इसको चेक करता हूं तो देखते हैं क्या आ रहा है तो यहां पर देखिए बाकी के लिए इसने इम्टी दे दिया लेकिन यह वाला जो आइकन है यह अब लेबल है यहां पर तो यहां पर जैसे मैं अगर करता हूं ठीक है तो इसी तरह से ना आप क्या कर सकते हैं यहां पर की जो डो य। का आईकन है उसको आप यहां पर शक्रसक्ते है जैशी यूजर है तो इसको मैं यहां पर यूजर डाल दोंगा और उसके बाद क्या मैं इसको रिए आईकन डी तरह से जो बाकी के लिए हैं मैं कर लेता हूं वक्प्प्रेल्स वर्क्प्लेस के पर मैं कुछ भी बडाल देता हैं आप इसको क्या कर सकते हैं कि जो भी आपका जो जो अब चाहते हैं ठीक है तो आइकन यहां पर आप उसको आट कर सकता है तो यह वर्क प्लेस के लिए हो जाएगा यहां पर मैं क्या करता हूं कि गुरूप बै कर लेता हूं गुरूप गुरूप बै और यहां पर आजाएगा मेनू गुरूप बै मेनू ठीक है तो यह आजाएगा यहां पर और एक हम लोगा बच रहा है यहां पर सिस्टम के लिए जब मैं इसको रिफ्रेस्ट करूंगा तो यहां पर आ जाएगा यह है मैने वर्क प्लेस और एक सिस्टम के लिए और एक बच ज्जा गा वर्क ममेंट कि लिए त्ली सिस्टम के लिए मैं सेट्ञ्स का है कने उज कर सकता हूं सेटिंग्स एक्छली हम लोग को दो आएकन करना अगर इंटर्निमने लीगर के लिए भी मुझे एक इसी टाइप सा इकन चाहिए जो की वर्ग के लिए हो जाए तो मैं यह वाला जो है न यह तो नहीं होगा लीस्ट का में यूज कर लेना हूं यह वाला अब इसको चेंज कर सकते हैं चुलि मैं जस्ट यहां पर इसी डाल रहा हूं ऐसा कुछ नहीं है कि यही चीज आपको यहां पर यूज करना होगा तो यहां पर जो हम लोग का एक मोडूल है जो डेनिमटी डेटाबेस से आने वाला था ठीक है वो सारा हम लोग का यहां पर आ लिसे हो जाता हे हैं कि अगर मैं प्लिक करता हूं थो यह उजर वाला सवह हैं यहां पर आ जाएगा इसले से मिन लोग करेंगे कि बाकि जो कीज़ है उसका YARU अगर हम रपाइंग करना है प vertїल करने में यहां यहां पर लिया है है दो इस शॉलमत है यह चिर्ण वीडियो में और बाकी चीज़ में हम लोग फोकस करते हैं जैसे कि यहां पर वर्क प्लेस में और फिर हम लोग फोकस करनेंगे यहां पर या फिर उनलग सिस्टम के अंदर ही वर्क प्लेस भी करेंगे और उसके बाद यहां पर जो पर मिसंस है उसके लिए इसको कैसे मैनेज कर सकते हैं तो थैक्स पर वाचिंग इस वीडियो में ट्रप्टे के लिए टेक केर और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा